हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar with Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Reliance के एजीएम जो आज आपको होती हुई देखने को मिली, एनुअल जनरल मीटिंग 2022 में क्या मेजर अनाउंसमेंट करते हुए देखने को मिली है कंपनी। और मैं क्यों कह रहा हूँ कि देखिए शेयर होल्डर्स के लिए बहुत बढ़िया ये खबर आती हुई देखने को मिल रही है। पिचहत्तर हज़ार करोड़ रुपए के इन्वेस्टमेंट से लगाकर सक्सेशन प्लान प्लस यहाँ पर Reliance जियो के अंदर आने वाले क्या प्लान्स कंपनी ने जाहिर करें, Reliance रिटेल को लेकर क्या कहा है, और डेफिनेटली जो आप सुनना चाहते थे क्या जियो का आईपीओ आने वाला है, तो सब कुछ आपको दोस्तों इस वीडियो में पता चलेगा। की हाईलाइट्स के ऊपर हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं। तो फ्रेंड्स अगर आप चैनल से पहली बार जुड़े हो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपको ये वीडियो बढ़िया लगे तो वीडियो को लाइक करके आप ज़रूर जाइएगा। तो फ्रेंड्स देखिए Reliance इंडस्ट्रीज़ AGM 2022, Reliance की एजीएम जब भी आने वाली होती है तो मार्केट में एक समा बना रहता है कि Reliance की एजीएम में क्या नया होता हुआ देखने को मिलेगा, क्या नए अनाउंसमेंट्स होते हुए देखने को मिलेंगे और क्या बड़ी चीज़ों के ऊपर फोकस करना पड़ेगा, वो Reliance की एजीएम में ज़रूर यहाँ पर विचार किया जाता है। और इसके ऊपर बहुत ज़्यादा अगर आप देखेंगे कवरेज भी होती है, रिपोर्ट्स काफ़ी आती हुई देखने को मिलती है। लेकिन एक जो बड़ा स्टेटमेंट आज मुकेश अंबानी सर की तरफ से आता हुआ देखने को मिला, उन्होंने ये कहा है Akash Isha Anant confidently taking over the reins, यानी जो बात हो रही है लगातार दोस्तों सक्सेशन प्लान की कि अब Reliance इंडस्ट्रीज़ को मुकेश अंबानी जी के बाद कौन संभालेगा। तो अब डेफिनेटली दोस्तों नाम तो हमको पहले से ही पता है कि उनके जो यहाँ पर फैमिली मेम्बर्स है, बट इंपॉर्टेंट क्या है कि डिस्ट्रीब्यूशन किस प्रकार से किया जाएगा। Because अगर आप देखेंगे पहले भी जो Reliance इंडस्ट्रीज़ के साथ होता हुआ देखने को मिला था काफ़ी अनफॉर्चुनेट था, because पहले अगर आप देखेंगे मुकेश अंबानी सर और अनिल अंबानी जो बिजनेसेस ट्रांसफ़र किए गए, ज़रूर अगर आप देखेंगे तो आज आप डिफरेंस देखते हैं मुकेश अंबानी जी कहाँ हैं, अनिल अंबानी कहाँ हैं। तो उसमें अपना आप में देखिए एक बहुत इंपॉर्टेंट फैक्टर निकल के आता है कि सक्सेशन किस प्रकार से Reliance इंडस्ट्रीज़ का हो कि आगे चल के जो कंपनी आज इस मुकाम पर है इससे नीचे ना जाए, इससे काफ़ी ऊपर जाए। तो यही देखिए इंपॉर्टेंट था और इसी के बारे में देखिए सबसे पहले कह सकते हैं कि यहाँ पर अनाउंसमेंट्स होते हुए देखने को मिले। सो अगर आप देखेंगे क्या बोला गया है तो देखिए सबसे पहले क्या कहा गया है, Our next generation leaders are confidently taking over the reins across businesses. Akash and Isha have assumed leadership roles in Jio and retail respectively. तो दोस्तों जिस प्रकार से यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन किया गया है, आकाश अंबानी को यहाँ पर डेफिनेटली मेजर रोल मिलता हुआ देखने को मिला है जियो के अंदर, और ईशा अंबानी को रिटेल के अंदर आपको डेफिनेटली देखिए एक बड़ा रोल मिलता हुआ देखने को मिला है। उन्होंने साफ-साफ कहा है कि पैश, अ, पैशनेटली देखिए ये सब आपको इन्वॉल्व होते हुए देखने को मिल रहे हैं कंज्यूमर बिजनेसेस के अंदर सिंस इंसेप्शन। उन्होंने ये भी कहा है कि अनंत अंबानी को न्यू एनर्जी बिजनेस के ऊपर काफ़ी ज़्यादा फोकस करना पड़ेगा, फोकस दिया गया है और डेफिनेटली विद ग्रेट जील। उन्होंने ये कहा कि in fact he spending most of his time in Jamnagar. तो डेफिनेटली दोस्तों यहाँ पर न्यू एनर्जी बिजनेस के ऊपर Reliance पहले भी काफ़ी कॉन्फिडेंट और जिस प्रकार के अनाउंसमेंट्स किए थे वो अपने आप में इंपॉर्टेंट था। और इसीलिए दोस्तों यहाँ पे कह सकते हैं कि यहाँ पर, अ, जो नया फोकस करने वाले हैं वो इसी पर करने वाले हैं कि किस प्रकार से न्यू एनर्जी बिजनेसेस को आगे लेके जाए।
उन्होंने देखिए ये भी साफ साफ कह दिया है कि in addition to solar energy RIL जो है वो फोकस आपको एक्टिवली करता हुआ देखने को मिलेगा progressing on bio energy, offshore wind and other non conventional forms of renewable energy. तो डेफिनेटली यहाँ पर दोस्तों ग्रीन एनर्जी के ऊपर तो फोकस कंपनी करेगी करेगी, लेकिन उनका मानना है कि हम focus bio energy, offshore winds, other non conventional forms of renewable energy, इसके ऊपर भी हमारी फोकस रहती हुई देखने को मिलेगी और हमारे एक्सपांड करेंगे मैन्युफैक्चरिंग, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब बात करते हैं दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक जो है जियो, किस प्रकार से फाइव जी पुश यहाँ पर। तो देखिए यहाँ पे साफ साफ आ चुका है कि जियो जो है वो कमिटेड है और इन्वेस्ट करता हुआ देखने को मिलेगा 2 लाख करोड़ रुपए इस फाइव जी रोल आउट के ऊपर। उन्होंने कह दिया है कि हम फाइव जी को पैन इंडिया डिलीवर करेंगे सर्विसेज को बाय दिसंबर 2023। और सबसे बड़ा अनाउंसमेंट जो होता हुआ देखने को मिला है वो यही कि दिवाली पे जो यहाँ पर कयास लगाए जा रहे थे कि फाइव जी सेवाओं को शुरू कर दिया जाएगा, तो बिल्कुल ये खबर सच होती हुई देखने को मिल गई है। उन्होंने साफ-साफ कह दिया है कि जो जियो फाइव जी है वो दिवाली में दिल्ली, मुंबई, चेन्नई और कोलकाता में अपनी सर्विसेज को स्टार्ट करता हुआ देखने को मिलेगा। बहुत इंपॉर्टेंट यहाँ पर अपडेट आता हुआ देखने को मिला है कि जो जियो है five G services roll out करता हुआ देखने को मिलने वाला है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता के अंदर by this Diwali, upcoming Diwali. तो डेफिनेटली अपने आप में मेजर अनाउंसमेंट है। उन्होंने ये भी कहा है कि जियो का latest version stand alone five G को भी अनाउंसमेंट यहाँ पे कर दी गई है। फाइव जी स्पेक्ट्रम जो है उसके ऊपर उन्होंने साफ साफ कहा है largest and most appropriate Jio five G to offer tech solutions globally, उन्होंने ये भी कहा है। और आगे अगर आप देखेंगे साफ साफ कहा गया है कि जो ब्रॉडबैंड सेवा है वो भी दी जाएगी फाइव जी में। जियो फाइव जी को इस प्रकार का एक्सपीरियंस बनाया जाएगा कि सेंटर जो रहने वाला है इसका वो मुंबई में रहने वाला है। प्लस जो गूगल स्मार्टफोन जो यहाँ पर है दोस्तों, यहाँ पर उसके ऊपर भी कंपनी ने कहा है कि हम काम कर रहे हैं उसके ऊपर, working with Google on an ultra affordable five G smartphone, इसका भी अनाउंसमेंट करने वाला है। प्लस कंपनी ने ये भी कहा है कि माइक्रोसॉफ्ट, गूगल, इंटेल, मेटा, इन सब के साथ भी क्वालकॉम ने पार्टनरशिप की है, तो वो भी अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट है। तो कह सकते हैं कि दोस्तों यहाँ पर जो मेजर अनाउंसमेंट्स कंपनी ने की है, जो बाजार को सुनने थे वो यहाँ पे सुनते हुए देखने को मिले। इंपॉर्टेंट था कि क्या जियो फाइव जी के, जो जियो आपको आता हुआ देखने को मिला है फाइव जी के ऊपर जो अनाउंसमेंट होने थे कब से चालू होगी वो अनाउंसमेंट आ चुका है। लेकिन जियो के आईपीओ के बारे में ऐसा सच कुछ भी देखिए बात नहीं की गई है। डेफिनेटली अब वो आगे आपको आता हुआ देखने को मिलेगा। एंड मार्केट भी यही सोच के चल रहा था कि जियो फाइव जी की अनाउंसमेंट तो होती हुई देखने को मिलेगी, बट जियो आईपीओ की अनाउंसमेंट किस प्रकार से आगे होती हुई देखने को मिलेगी ये इस एजीएम में तो मुश्किल लग रहा है। तो वही है कि जियो आईपीओ के बारे में अभी कोई मेजर अनाउंसमेंट कंपनी के द्वारा नहीं की गई है। देखिए आईपीओ के ऊपर क्या कहा है, उनसे साफ साफ पूछा गया था, I will update you on IPO on, on Jio retail IPO in my speech next year says Mukesh Ambani. तो साफ साफ इंपॉर्टेंट बात क्या है कि आईपीओ के ऊपर दोस्तों जो मेजर अनाउंसमेंट होता हुआ देखने को मिलेगा वो आरआईएल की एजीएम 2023 में।
2022 के अंदर आप मान के चलिए कि जियो के जो आईपीओ है वो आपको आता हुआ देखने को नहीं मिलेगा, ये साफ साफ दोस्तों कह दिया गया है। रिटेल आईपीओ के बारे में उन्होंने साफ साफ कहा है कि नेक्स्ट ईयर अनाउंसमेंट मेजरली होता हुआ देखने को मिलेगा, ये उनकी तरफ से दोस्तों साफ साफ कह दिया गया है। बिकॉज इनिशियल पब्लिक ऑफर कब Reliance अनाउंस करती है वो अपने आप में बहुत इंपॉर्टेंट था। उन्होंने कहा his statements come at a time when shareholders, investors and street was abuzz that the conglomerate may make announcement on the IPOs during the conglomerate forty fifth annual general meeting. तो ये साफ साफ है कि हाँ अनाउंसमेंट जो है वो होता हुआ देखने को अभी नहीं मिला है, लेकिन 2023 में उन्होंने साफ साफ कह दिया है कि हम अनाउंसमेंट करते हुए देखने को मिलेंगे। Definitely announcement in the sense कि अपडेट देते हुए देखने को मिलेंगे कि जियो का आईपीओ कब तक आता हुआ देखने को मिलेगा। तो यही दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट बातें थी जो एजीएम में होती हुई देखने को मिली। डेफिनेटली कोई बड़े फायरवर्क्स तो नहीं थे, बट जो भी है यहाँ पर मुझे लगता है कि इन्वेस्टर के पर्सपेक्टिव से आने वाले 4-5 साल का भी यहाँ पर रोड मैप मिल चुका है। तो इन्वेस्टर्स के लिए इससे बढ़िया खबर नहीं हो सकती है कि कंपनी ने जो रोड मैप है वो अब पूरा क्लियर कर दिया है। भले वो अनाउंसमेंट 75,000 करोड़ रुपए का आपको आता हुआ देखने को मिला, जो यहाँ पर कंपनी ने कहा है कि वो करती हुई देखने को मिलेगी। प्लस यहाँ पर जो मेजरली अनाउंसमेंट हुए हैं जियो के ऊपर वो भी इंपॉर्टेंट है, और रिटेल बिजनेस के के ऊपर भी दोस्तों कंपनी जो है वो खासा फोकस करने वाली है। अब स्टॉक के प्राइस अगर आप देखेंगे तो आज छब्बीस सौ पे बंद होता हुआ देखने को मिला। ज़रूर शेयर आज इतना बढ़िया ट्रेड नहीं कर पाया। जैसे ही देखिए एजीएम स्टार्ट हुई तो स्टॉक में थोड़ी सी प्रॉफिट टेकिंग आई, बट वापस से मुझे लगता है कि मार्केट में आज जिस प्रकार की गिरावट थी उस मार्केट में इतना आउट परफॉर्म करना ये अपने आप में बहुत बड़ी बात है। तो खासा बढ़िया करता हुआ देखने को मिला है। 2655 का आज का हाई था, वहाँ से ज़रूर नीचे आता हुआ देखने को मिला। बट अगर आप Reliance को देखेंगे लास्ट एक महीने में point nine eight percent return deliver किए हैं, लेकिन रिटर्न्स डिलीवर लगातार कर रहा है। एक खराब मार्केट में भी स्टॉक चलता हुआ देखने को मिला। एंड जो अनाउंसमेंट हुआ है, Reliance एक ऐसी कंपनी जिसके अंदर अगर आप लॉन्ग टर्म का व्यू रखते हैं तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई सोचने वाली बात नहीं है। मुझे लगता है कि बढ़िया ही यहाँ पे करता हुआ देखने को मिलेगा। प्लस इंपॉर्टेंट यही कि सक्सेशन प्लान बहुत क्लियर हो और वो आपको आता हुआ देखने को मिला है। तो ये इंपॉर्टेंट बात है। सक्सेशन प्लान को लेकर इतनी चिंताएं क्यों होती है अगर आप मार्केट्स में देखेंगे तो डेफिनेटली आप पास्ट में पता चल चुका है आपको कि देखिए पहले क्या होता हुआ देखने को मिला था और अभी क्या होने वाला है। तो ये इंपॉर्टेंट है और इस सब के ऊपर मुझे लगता है कि Reliance ने इस बार साफ-साफ सब कुछ सही तरीके से यहाँ पर मुझे लगता है कि डिस्ट्रीब्यूशन जो है वो कर दिया है, तो ज़्यादा चिंता करने वाली इन्वेस्टर्स को भी बात नहीं है। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में इतना ही था। होप सो वीडियो बढ़िया लगा होगा। आपका क्या मानना है आरआईएल की एजीएम में कमेंट करके बताइएगा। Thank you friends watching this video.